दोस्तों S S C C G L twenty twenty four के टायर वन के एग्जाम चल रहे हैं और ये वोकेबलरी दोस्तों टायर वन और टायर टू दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। और ये कंटेंट कहाँ का है दोस्तों, किरण बुक का है, ताकि आप बुक ही पढ़ रहे हो तो टेंशन मत लो, आप इंपॉर्टेंट बुक का कंटेंट पढ़ रहे हो, ईमानदारी से पढ़ना। टोटल वर्ड में आपको तैंतालीस वर्ड्स पढ़ाऊंगा, तो ईमानदारी से बिल्कुल फोकस्ड हो जाओ, अर्जुन की तरह, योद्धा की तरह, और कुछ सीख कर जाना, अपना टाइम इस्तेमाल करना। चलो स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड है दोस्तों ट्रैंक्विल। ट्रैंक्विल मतलब होता है पीसफुल। अपन लोग पढ़ रहे हैं सिनोनियम है ना, तो ट्रैंक्विल मतलब होता है पीसफुल। ये दोस्तों वर्ड आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि इसमें ट्रिक नहीं बना सकते। इसके अंदर छोटी सी ट्रिक ये है कि ट्रैंक्विल के अंदर क्यू यू आई आ रहा है ना, तो क्यू यू आई से अपन क्वाइट लिखते हैं। क्वाइट मतलब वो जो शांत होता है, पीसफुल होता है, तो वहाँ से आप लिंक कर सकते हैं कि ट्रैंक्विल मतलब होता है पीसफुल। ओके, सॉर्डेड मतलब होता बहुत ही गंदा, बहुत अभद्र, बहुत अनप्लेजेंट। मान लो आपके साथ किसी ने बहुत ज़्यादा अभद्र व्यवहार किया, गंदा व्यवहार किया है, तो आपके लिए वो वाला एक्सपीरियंस अनप्लेजेंट रहेगा। मान लो आप कहीं घूमने के लिए गए, कहीं पार्टी में, और आपकी बेइज्जती कर दी किसी ने, आपको टॉन्ट मार दिया किसी ने, आपके कपड़े के ऊपर दाल गिरा दी कुछ, तो आपका वो एक्सपीरियंस कैसा अनप्लेजेंट रहेगा। तो आप बोलोगे मेरा वो एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा सॉर्डेड था। तो ये अच्छा वर्ड है, ध्यान रखिएगा, है ना। ऐसे क्वेश्चन पी वाई क्यू है दोस्तों ये। आप कुछ मत करो बिना टेंशन के, मैं प्रॉमिस करता हूँ पूरी ताकत लगा दूंगा विराट कोहली की तरह, बस पी वाई क्यू कर लो, कॉन्फिडेंस अपने आप आ जाएगा। चलो, नेफेरियस बहुत गंदा वर्ड है, मैंने स्टार खुद ने बनाया, मैं खुद भूल रहा हूँगा इसलिए मैंने स्पेशल लिखा है। नेफेरियस मतलब होता है विक्ड, मतलब बहुत गंदा, पापी, दुष्ट आदमी जो भी होता है ना उसको बोलते हैं नेफेरियस। अब आप नज़र में आपको सोच लो कोई रिश्तेदार होगा, कोई मामा, चाचा, फूफा, कोई ना कोई तो होगा गंदा गंदी शक्ल सोच लो उसकी, आप समझ लो कि वो सामने वाला बंदा नेफेरियस है, बहुत ज़्यादा पापी है, दुष्ट है, बेकार है, कोई ना कोई तो होगा दोस्तों। ऐसे मैं मतलब पिक्चर बनाता हूँ, मेरे दिमाग में किसी की फर्जी इंसान की शक्ल आ गई होगी और मैंने उसका शक्ल सोच लिया, अच्छा ये बंदा नेफेरियस है, ओके चलो ये वोकैबुलरी याद करवा दी फर्जी आदमी ने, है ना। मेलो मतलब होता है दोस्तों मेलोडियस, जैसे अपनी कोयल की आवाज़ बिल्कुल प्यारी सी होती है ना, शानदार वाली, तो वैसे मेलोडियस मतलब होता है मेलो। अच्छा वर्ड है, नाम देखो पढ़ के ऐसा लग रहा है कि मेलो मतलब पता नहीं क्या होता होगा, लेकिन एम से मेलो और एम से मेलोडियस, अच्छा वर्ड है, ध्यान रखिएगा। मैंने स्टार बनाया खुद ने, जहाँ मैंने स्टार बना दिए भाई साहब उसको तो फोकस करके देखना, क्योंकि मैं भूल गया हूँ और मैं खुद इतना कंटेंट पढ़ने के बाद आपको पढ़ा रहा हूँ, तो समझ जाओ कि मतलब मुझको तो बहुत सारी चीज़ें याद रहती होंगी, तब भी मैं भूल रहा हूँ, तब स्टार बनाया मैंने, तो आप भी बना लेना, है ना। एक वर्ड है बॉयस्ट्रस, ये बहुत अच्छा वर्ड है। बॉयस्ट्रस मतलब होता है नॉइजी। मान लो एक क्लास है, क्लास में बॉयज़ लोग, मैंने ट्रिक बनाई थी कि बॉयज़ लोग सबसे ज़्यादा नॉइजी होते हैं, सबसे ज़्यादा हुड़दंग लीला मचाते हैं, मस्ती करते हैं। तो नॉइजी माहौल कहाँ रहता है क्लास में, जहाँ बॉयज़ लोग पीछे बैठते हैं, बैक बेंच पर बैठ के धूम मचा देते हैं। तो जब भी आपको बॉयज़ दिखे ना तो ट्रिक बना ले कि बॉयज़ लोग भयंकर नॉइजी मचाते हैं, भयंकर हो हल्ला मचाते हैं, तो नॉइजी वाला एरिया कौन सा, बॉयस्ट्रस, अच्छा वर्ड है। शाइन मतलब होता है दोस्तों ऑब्वियसली शाइन मतलब चमकना होता है, तो ग्लिटर। सर्क्यूटस बहुत अच्छा वर्ड है, सारे वर्ड बहुत अच्छे हैं प्रीवियस ईयर, इसलिए इनको तो दिल पर पत्थर रख के, पाँव पड़ के, भगवान जी का प्रसाद समझ कर रट लो, कुछ भी करो समझ लो। सर्क्यूटस मतलब होता है राउंड अबाउट, मतलब बिल्कुल घुमा घुमा के, घुमा घुमा के कोई आपसे बात कर रहा है उसको बोलते हैं सर्क्यूटस, नाम ही लग रहा है ना सर्क्यूटस, ठीक है। सर्किट कैसे कंप्लीट होता है, ये वायर है वो कहीं जाकर कनेक्ट हो जाएगा कहीं, तो वो सर्किट बन जाता है एक तरीके का कनेक्शन, जहाँ टूट जाता है वो सर्किट नहीं बचता फिर, इसलिए वो राउंड अबाउट है, मतलब ऐसे घुमा घुमावदार तरीके से उन्होंने प्रेजेंट किया, तो इसको ध्यान रखिएगा।
इनसेंसिटिव होता है जो बंदा सेंसिटिव नहीं है, मतलब कैलस। कैलस मतलब होता है दोस्तों बहुत ज़्यादा कठोर। जब आप स्कूल में पढ़ते होंगे आपका कोई ना कोई गंदा सा मास्टर होगा, गंदा सा बिल्कुल भयंकर ज़्यादा कैलस होगा। आप बोलोगे ये मास्टर कितना कठोर है, इतना सारा होमवर्क देता है, या कोई ना कोई ज़िंदगी में आपने देखा होगा बहुत कठोर होता है। पिक्चर आप मूवी में देखते हो जो विलन होता है बहुत कठोर होता है, वो किसी को गोली मारने से नहीं डरता, इज्जत लूटने से नहीं डरता, तो उसको बोलते हैं आप कैलस। अच्छा वर्ड है ये भी। दर्द मतलब होता है कमी, कमी मतलब स्कैरसिटी, है ना दोस्तों। बिल्कुल वर्ड को फील किया करो। आप जैसे स्कैरसिटी बोल दिया तो आप समझ जाओगे भैया आपके अकाउंट में पैसे की स्कैरसिटी है, तो ऐसे लिंक करते हैं। दर्द मतलब कमी है, तो मैं बोलूँगा भैया मेरे अकाउंट में अभी पैसों की दर्द चल रही है, कमी चल रही है, तो ऐसे विजुलाइज करने की कोशिश किया करो, है ना। मैं पूरी ताकत लगाऊंगा, अच्छे से पढ़ाऊंगा, आपको सिखाऊंगा। सीज मतलब होता है दोस्तों स्टॉप करना, किसी चीज़ को रोक देना। बोलते हैं ना भैया वो वाली फैक्ट्री तो सीज हो गई, वहाँ तो ताला लगा दिया सरकार ने, तो सीज मतलब होता है किसी चीज़ को बंद करना, किसी चीज़ को स्टॉप करना। अच्छा वर्ड है ये भी। लाइबिलिटी मतलब होता है दोस्तों डेप्ट बोला है, ये वर्ड अलग से याद रखिएगा। लाइबिलिटी मतलब होता है जैसे आपने लोन पे अपनी एक बाइक खरीदी है तो वो आपके लिए लाइबिलिटी रहेगी, क्योंकि वो देखो अब उसकी सर्विसिंग भी होगी, उसमें पेट्रोल भी डलेगा, उसका टायर पंचर होगा वो भी बदलवाना पड़ेगा, तो वो एक तरीके से आपके लिए डेप्ट रहा, कर्ज है एक तरीके का। वो एसेट नहीं, एसेट मतलब होता है जैसे आपने रेंट पर अपना रूम चला दिया तो रेंट से पाँच हज़ार रुपये महीने आ रहा है, तो वो एसेट होता है। जो पैसे कमा कर देता है उसको बोलते हैं एसेट, और जिसमें पैसे खर्च होते हैं उसको बोलते हैं लाइबिलिटी। तो लाइबिलिटी का सिनोनिम क्या हो गया, डेप्ट। ये भी काफ़ी अच्छा वर्ड है। इंटीग्रेशन मतलब होता है ऑब्वियसली भाई कि इंटीग्रेट करना। देखो बचपन में आपने इलेवंथ क्लास में सुना होगा इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन, तो इंटीग्रेट मतलब होता है ऐसी पच्चीस चीज़ को इकट्ठा कर देना तो उसको बोलते हैं इंटीग्रेशन, और एक चीज़ को टुकड़े में तोड़ देना उसको बोलते हैं डिफरेंशिएट करना। तो इंटीग्रेट मतलब जैसे आपके दस दोस्त हैं, दस के दस दोस्त बिल्कुल एक स्टेशन पर आके इंटीग्रेट हो गए, अब आप घूमने के लिए जाओगे गोवा शानदार, ठीक है। डिस्क्रिमिनेट मतलब होता है भेदभाव करना, जो कि आपने देखा है बी आर अम्बेडकर जो कि कितना एस सी एस टी को रिप्रेजेंट करते थे, क्योंकि एस सी एस टी वालों एस सी एस टी वाले लोगों के साथ भेदभाव होता था, डिस्क्रिमिनेशन होता था, इसलिए उसको बोलते हैं डिस्टिंग्विश, है ना, कि भैया ये एस सी का, ये एस टी का, ये ओ बी सी का, लोग ऐसे करते हैं कुछ लोग, तो वो उसको बोलते हैं डिस्क्रिमिनेट। काफ़ी प्यारा वर्ड है। अपीयर मतलब होता है सीम, बिल्कुल जो दिख रहा है। थोड़ा जल्दी करते हैं क्योंकि तैंतालीस वर्ड है दोस्तों, तो आपको पढ़ाना मतलब थोड़ा जल्दी करना पड़ेगा, ठीक है। चलो भाई क्या हुआ, हाँ कैजुअल, कैजुअल ये बहुत काफ़ी प्यारा वर्ड है। कैजुअल मतलब होता है दोस्तों फ्लैटर करना। अब इसकी ट्रिक मैंने ये बनाई थी कि कैजुअल के अंदर मैंने काजोल निकाली, अपनी जो एक्ट्रेस है ना शानदार काजोल, तो काजोल को मतलब क्या है, अब देखो काजोल इतनी अच्छी है तो जैसे मैं काजोल के पास जाऊंगा, काजोल से बात करूंगा तो मैं उसको फ्लैटर करूंगा, मैं अच्छी अच्छी बातें करूंगा उससे, ताकि मतलब वो मुझसे खुश रहे, वो उसके उसकी नज़र में मेरी अच्छी अच्छी इमेज बने कि हाँ यार गौरव बहुत मस्त फनी है, बहुत शानदार है। तो मैं कहीं ना कहीं उसको फ्लर्ट मार रहा हूँ उसके साथ, उसके साथ फ्लैटरिंग कर रहा हूँ, उसकी चापलूसी कर रहा हूँ इस तरीके से। तो कैजुअल मतलब होता है तारीफ करना, किसी की चापलूसी करना, उसको उस मतलब फ्लैटर करना, उसको उसकी हाँ में हाँ मिलाना, उसको बोलते हैं कैजुअल। काफ़ी प्यारा वर्ड है।
सिंपल सी बात है, जैसे आप मम्मी हैं, आपको मम्मी से कुछ शानदार खाना बनवाना, शानदार आपने सोचा छोले की सब्जी और पूड़ी और चावल बनने चाहिए, तो आप मम्मी को कैजुअल करोगे, मम्मी को मतलब फ्लैटर करोगे, उनकी चापलूसी करोगे, उनकी तारीफ करोगे, यार मम्मी आप तो बहुत शानदार बनाती हो छोले की सब्जी, एक बार बना दो ना। तो इस तरीके से कैजुअल मतलब फ्लैटर करना होता है, चापलूसी करना होता है, तारीफ करना होता है। फ्रेगरेंस मतलब होता है बहुत ज़्यादा शानदार खुशबू। जब आप शानदार डियो निकाल लगा के निकलते हो मार्केट में तो आप ही आप खुशबू मारते हो, तो उसको बोलते हैं फ्रेगरेंस। तो भैया शानदार खुशबू मारो, डेढ़ सौ रुपये का परफ्यूम आता है, लेकिन डियो आता वो ज़रूर ले लो, ज़्यादा महंगा नहीं ले सकते तो बढ़िया। मैं मैं भी यही करता हूँ, डेढ़ दो सौ का लेता हूँ, लेकिन साला रोज़ लगाते हैं। जब अपन निकलते मार्केट में पलट पलट के लोग देखते हैं, और गौरव भाई कहाँ निकल गए भाई, खुशबू आ रही शानदार, है ना। चलो फ्रेगरेंस हो गया। फिक्टिशियस मतलब होता है फॉल्स, उसको बोलते हैं जाली। जैसे कोई जैसे नोट है, नोट एक ओरिजिनल दो हज़ार का होता है और आपने किसी ने जाली नोट बना दिया कहीं की मशीन कंपनी में जाके, तो उसको बोलते हैं फिक्टिशियस नोट, मतलब जाली नोट। अच्छा वर्ड है ये भी। अब आ जाओ भैया आगे थोड़े, फोर्टी थ्री वर्ड है ना दोस्तों, आपका भी टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए और आपको बहुत कुछ वैल्यू मिलनी चाहिए, इसलिए थोड़ा जल्दी करेंगे, है ना। कंफ्यूज मतलब होना परप्लेक्स, ये करोड़ों रुपए का वर्ड है दोस्तों। आप अगर ज़िंदगी में कभी आप कंफ्यूज हो गए तो आप ये मत बोलना कि मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ, आप बोलना कि भैया मैं परप्लेक्स हो रहा हूँ। परप्लेक्स मतलब भी होता है कंफ्यूज होना। जैसे मान लो कहीं मैंने मैथ का एक खतरनाक क्वेश्चन देखा, नंबर सिस्टम को, उसमें पूछ लिया भैया इसकी यूनिट डिजिट निकालो, ये करो वो करो, इसकी पावर निकालो, इसकी पावर फाइव, इसकी पावर सिक्स क्या होगा। तो मैं एकदम से नंबर सिस्टम के क्वेश्चन को देख के परप्लेक्स्ड हो गया, मतलब भयंकर कंफ्यूज हो गया, स्तब्ध हो गया, चकित हो गया, बिल्कुल परप्लेक्स मतलब कंफ्यूज, है ना। अच्छा वर्ड है ये। इमिटेट मतलब होता है किसी की नकल करना, किसी को कॉपी करना, काफ़ी ठीक वर्ड है। टेम, टेम के मतलब देखो मैंने तीन स्टार बनाया क्योंकि बहुत ही गंदा वर्ड है। टेम मतलब होता है डोमेस्टिकेटेड। ये खुद मुझे लग रहा था टेम मतलब होता है शा, शा, शांत, साइलेंट, तो मुझे ये लग रहा था, लेकिन जब मैंने ऑप्शन देखा तो इसका आंसर डोमेस्टिकेटेड था। मान लो आपने एक कुत्ता पाला है तो कुत्ता दूसरों के लिए खूंखार हो सकता है, ऐसी तैसी करते सामने वाले की, लेकिन आपके लिए तो वो डोमेस्टिकेटेड है, बिल्कुल शांत है, आपकी बात मानता है, तो उसको बोलते हैं, मतलब आपके सामने आपने कुत्ते बोला सिट डाउन तो कुत्ता बैठ गया, उसी को बोलते हैं टेम, जो आपकी आज्ञा का पालन करे और बिल्कुल शांत रहे आपके सामने। मर्सी मतलब होता है दोस्तों सिंपैथी, मर्सी मतलब होता है किसी पर दया करना, सिंपैथी करना। स्पाइन तो पता ही है दोस्तों, वर्टिब्रे जो अपनी स्पाइनल कॉर्ड होती है, अपनी जो रीढ़ की हड्डी होती है अपनी बॉडी के अंदर, उसको बोलते हैं स्पाइन, उसी को बोलते हैं वर्टिब्रे, है ना। जानवर के टर्म में ये कीड़ा मकोड़ा कॉकरोच के टर्म में उनको वर्टिब्रे बोलते हैं, स्पाइनल कॉर्ड। आप कॉकरोच की स्पाइनल कॉर्ड थोड़ी बोलेंगे, उसके लिए वर्टिब्रे बोलेंगे। जिन भी छोटे छोटे इंसेक्ट की, जिन जिन जानवरों की रीढ़ की हड्डी होती है उसको बोलते हैं वर्टिब्रे। काफ़ी ठीक वर्ड है। इफेक्ट तो पता ही है दोस्तों, किसी चीज़ का इफेक्ट, किसी चीज़ का रिजल्ट क्या है, किसी चीज़ का मतलब जैसे आपने आपने जिम ज्वाइन कर ली, आपने दो महीने खतरनाक वर्कआउट किया, अच्छा अच्छी अच्छा खाना खाया, खी खीरा फीरा खाने लगे, चुकंदर का जूस पीने लगे, तो आपका जो रिजल्ट, जो आपका प्रभाव, रिजल्ट जो निकल के आएगा कि भैया आपकी बॉडी इंप्रूव करने लगेगी, आपका वेट थोड़ा कम हो जाएगा, बॉडी शेप में आएगी, तो उसका इफेक्ट यही होगा, उसका प्रभाव, रिजल्ट। स्पेक्यूलेट मतलब होता है किसी चीज़ को गैस करना। आप दिमाग लगा रहे हो, आप जिम गए हो, जिम में एक खूबसूरत लड़की एक लड़के से बात कर रही, फर्जी लड़के से, तो आप सोच रहे हो साला खूबसूरत लड़की फर्जी लड़के से बात कैसे कर रही है, आप दिमाग लगा रहे हो और आप सोच रहे हो भाई जब ये फर्जी लड़के ने इसको मतलब सेट कैसे कर लिया, तो आप स्पेक गैस कर रहे हो, आप स्पेक्यूलेट कर रहे हो। काफ़ी सही वर्ड है विजुअलाइज करना दोस्तों। मैं भयंकर विजुअलाइज करता हूँ, मुझे मैक्सिमम वर्ड्स ऐसे याद रहते हैं। अगर आपको भी करना है तो आपको विजुअलाइज करने के पावर को समझना पड़ेगा। जो मैं बोल रहा हूँ वैसा तो सुनो, समझो और खुद का भी दिमाग लगाओ कि अच्छा कैसे लिंक करेंगे। अब देखो मैंने कितनी खतरनाक ट्रिक बनाई कि एक लड़का एक लड़की से बात कर रही है, दिमाग लगा रहे लड़के चार लोग कि भैया अब मैं मेरी स्टोरी बताता हूँ। मैं जिम जाता था बहुत पहले, तो क्या हुआ, एक बहुत प्यारी लड़की आती थी, उसका नाम था भूमिका, मैं आज बता रहा हूँ आपको। तो उससे तो मेरा मेरे पास उसका नंबर भी नहीं है, बस एक मुलाकात हुई थी बढ़िया वाली। तो भूमिका थी, तो भैया भूमिका सबसे बढ़िया ब्यूटीफुल लड़की थी, सच सच बता रहा हूँ बिल्कुल। मैं जिम में आते थे ऐसे पंद्रह बीस पच्चीस लड़के, सारे मेरे दोस्त थे। तो क्या हुआ, एक बार किसी का बर्थडे था भाई साहब, तो केक कट गया, केक कट गया तो मेरे पास भी प्लेट थी, उसमें केक रखा था, नमकीन रखा था, चॉकलेट रखी थी। ये मेरे दोस्त लोग भी केक में नमकीन सब कुछ खा रहे थे। लेकिन भाई किस्मत देखो, किस्मत बोलो या अपनी पर्सनैलिटी या अपने अच्छा नेचर या अपना आ, मतलब मैं अच्छे से सम्मान से बात करता हूँ, शायद कुछ तो मुझे मैं देखा होगा उसने, और वो मेरे पहचान की भी थी, मतलब पहचान हो गई थी, दोस्ती हो गई थी थोड़ी सी। तो वो आई और मेरी प्लेट में से जब मैं खड़ा होकर खा रहा था तो उसने मेरी प्लेट में चॉकलेट और केक खाया और खूब बात करी मुझसे, और बढ़िया बैग में पैक करके जूता बांध जूता वूता पहन के निकल गई बाय बोल के। तो बाकी जनता लोग जो खड़ी थी ना, इतने सारे दोस्त, वो सोचा क्या बात है गौरव भाई, इतने सारे लड़के थे शानदार शानदार, लेकिन तुम्हारी प्लेट से उसने केक क्यों खाया, बस ये बताओ। तो वही वाली बात है कि ये लोग स्पेकुलेट कर रहे थे, दिमाग लगा रहे थे कि गौरव भाई की प्लेट में से ही खाना क्यों खाया। आप आप दिमाग लगाते रहो, गैस करते रहो। तो ये कहानी थी और ये इसको बोलते हैं स्पेकुलेशन। खतरनाक वर्ड है बिल्कुल, अब तो आपको जीवन भर याद रहेगा। अब जाओ मार्केट में आगे। एमुलेट मतलब ही नकल करना होता है, किसी की इमिटेट करना होता है। जैसे मैं छोटा था तो मैं सनी देओल मुझे बहुत पसंद था, तो मैं उसकी आवाज़ निकालता था खतरनाक वाली, तो कभी निकाल के बताऊंगा। तो सनी देओल की आवाज़ तो एमुलेट करता था, उसको इमिटेट करते थे, है ना, शानदार। लॉर्ड मतलब होता है किसी की तारीफ करना, किसी को प्रेज करना। इमेंसिपेट मतलब होता है लिबरेट करना, ये काफ़ी अच्छा वर्ड। इमेंसिपेट मतलब होता है किसी को फ्री करना, किसी को बेइज्जत करना, लिबरेट कर देना, बोलते हैं ना लिबरेशन। जैसे मैं क्या बोलते हैं लिबरेशन में चला गया, जैसे आप कहीं ऐसी जगह घूमने गए जहाँ मस्त हवाएं चल रही शानदार, तो आपको ऐसा लग रहा है भैया बहुत लिबरेटिंग फीलिंग आ रही है, मतलब बहुत फ्री फ्री, तो इसको बोलते हैं इमेंसिपेट। मैंने ट्रिक बनाया था मैन, मैन को मतलब देखो मैन को पार्टिसिपेट नहीं कर, ऐसे मतलब ट्रिक बनाई थी मैंने, मैन मैन देखो देखो हाँ, मैन को पार्टिसिपेट करने की लिबर्टी दे दी मैंने, इस तरीके से मैंने लिंक करा था। एक मैन को मैंने पार्टिसिपेट करने की लिबर्टी दे दी कि हाँ भाई तुम भी आकर फॉर्म भर सकते हो, तुम भी एग्जाम दे सकते हो, तो आपको एक लिबरेशन मिल जाएगा, लिबर्टी एक तरीके की, फ्री हो आप। ये वर्ड अच्छा है, इसको स्टार बना के याद रखिएगा, है ना, जो मैं बोल रहा हूँ स्टार बनाने को ज़रूर या, याद रखिएगा। एब्जॉर्बिंग मतलब होता है किसी चीज़ को इन्वॉल्व करना। मान लो एब्जॉर्ब करना, आप जैसे अरे आप कपड़े कपड़े आप पानी में डालते हो बाल्टी में तो पूरा पानी सोख लेते हैं कपड़े, निरमा मिरमा डालते हो पूरा सोख लेते हो, उसको बोलते हैं एब्जॉर्ब करना, एनग्रॉस करना। या फिर जैसे आप अभी पढ़ रहे हो और मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, तो मुझे ऐसा लगता है जब मैं पढ़ाता हूँ ना तो देखो मेरे टाइम को पता नहीं चलता, ग्यारह मिनट हो गए। मैं क्या करता हूँ, एब्जॉर्ब हो जाता हूँ, एनग्रॉस हो जाता हूँ, मतलब वीडियो बनाने में खो जाता हूँ मैं बिल्कुल, आपको कहानी बताता हूँ शानदार। तो मैं जब मेरे लिए बहुत एनग्रॉसिंग फीलिंग होती है जब मैं वीडियो बना कर पढ़ाता हूँ, मतलब मैं उसमें समा जाता हूँ, एनग्रोस कर जाता हूँ। जब मैं मूवी देखता हूँ ऋतिक रोशन की, शाहरुख खान की, किसी की भी, है ना, सलमान खान की या जिसकी भी एक्स वाई जेड, तो तो मैं एनग्रोस हो जाता हूँ, समा जाता हूँ, मूवी को बिल्कुल ध्यान से देखता हूँ, बिल्कुल उसमें बिल्कुल फ्लो स्टेट में चला जाता हूँ, तो उसको बोलते हैं एनग्रोस। काफ़ी अच्छा वर्ड है। कैरिकेचर मतलब होता है दोस्तों एक ग्रोटेस्क लाइकलीनेस, मतलब जैसे एक जोकर है। अब जो जोकर क्या करते हैं, कैरिकेचर हरकतें ऐसे करते हैं, उछल कूद मचाते हैं, हंसवाते हैं अपन को, अपन को हंसी आती है, इसलिए बोलते हैं वो भद्दे भी लगते हैं, गंदे भी लगते हैं, मतलब उनका चेहरा अजीब सा दिखता है, लाल पीले, नाक ऐसी ऊंची सी लगी है, तो वो ग्रोटेस्क मतलब होता है भद्दा। भद्दा जरूर है लेकिन अच्छा लग रहा है वो भी, है ना। जैसे आप एक लड़की है, एग्जाम्पल, लड़कियों को इसलिए एग्जाम्पल लेना पड़ता है क्योंकि वहाँ से आदमी के कान खुल जाते हैं और आदमी को समझ में आता है। अब एक मेरी फ्रेंड है, अब मैं उसके सामने ऐसा एक्टिंग कर रहा हूँ कहीं कि, है ना, कुछ भी कुछ बोल रहा हूँ, ऐसा मुंह बना रहा हूँ गंदा सा कुछ भी, तो मैं कैरिकेचर कर रहा हूँ, गंदी गंदी हरकतें कर रहा हूँ कॉमेडी वाली, तो जो मेरी भद्दी है ऐसे टेढ़ी से आँख कर ली या जीभ बाहर निकाली, कुछ भी कर दिया, तो वो बहुत भद्दी है, लेकिन वो मेरी जो फ्रेंड है उसको बड़ा मज़ा आ रहा है, भयंकर खुश हो रही, Gaurav you are very funny ऐसा बोल रही वो। तो भैया ये कहानी को बोलेंगे कैरिकेचर। जोकर से उसको लिंक करना बहुत अच्छा वर्ड है, ध्यान रखिएगा। अब देखो अपन पोस्टमार्टम कर देंगे, पूरी ताकत लगा देंगे, स्वेटिंग हो गई लेकिन मैं पूरी ताकत से पढ़ाऊंगा, बिल्कुल मज़ा आ जाएगा आपको। अब देखो इलास्टिक मतलब होता है फ्लेक्सिबल, बिल्कुल जो आपने, मैं छोटा था तो चड्डी पहनते थे हम, तो इलास्टिक वाली चड्डी पहनते थे, वो खिंचते खिंचते बाद में इतनी भयंकर खिंच जाती थी कि वो इलास्टिक वापस ही नहीं आती थी। तो ऐसा होता था पहले दस रुपये एक चड्डी पहनते थे, छोटे थे बहुत, पंद्रह रुपये की, है ना, और ऐसी कलर की पहनते थे, हरे कलर की चड्डी पहनते थे, और जब नहाते थे तो <laughs> पूरा एरिया हरा हो जाता था क्योंकि पंद्रह रुपये की जो चड्डी थी ना भाई, बहुत खतरनाक खतरनाक चीज़ें करी है। चलो मस्ती मजाक अलग बात है, रियलिटी थी वो। इलास्टिक मतलब होता है भयंकर फ्लेक्सिबल। अब आ जाओ मैदान में, आगे ख़त्म करेंगे और वीडियो अपन बीस मिनट के अंदर ख़त्म कर देंगे। चलो वैसिलेट मतलब होता है वेवर करना, मतलब कंफ्यूज होना, पता नहीं चल रहा मैं इधर जाऊं क्या उधर जाऊं। एक और एग्जांपल, एक लड़की उसका नाम है भूमिका और एक का नाम है कोई लड़की, इसका नाम है प्रियंका मान लो। तो आपको समझ नहीं, भूमिका को हटा दो क्योंकि भूमिका को पहचानते नहीं, इधर आ गए आप, एक परी है, परी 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 नाम की लड़की है, है ना, बिल्कुल रिलेवेंट नाम लूँगा मैं जो मेरे कॉन्टैक्ट में है। तो एक परी है और नहीं प्रियंका हटा दो, प्रियंका की जगह वो रख लो, आ, क्या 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 आ, प्रियंका की जगह, अरे क्या नाम है यार, मैं ही भूल गया, अच्छा नाम है, रुको रुको रुको, मैं नाम, क्या नाम है यार, एक सेकंड एक सेकंड, हाँ हाँ सॉरी दोस्तों। तो देखो मैं क्या बता रहा था कि एक दो लड़कियां हैं, एक का नाम है परी और एक का नाम है मान लो राधिका, ठीक है, एग्जाम्पल। तो आप समझ में नहीं आ रहा भैया मैं इससे बात करूं या इससे बात करूं, इसके साथ कॉफ़ी पे जाऊं कि इसके साथ कॉफ़ी पे जाऊं, इसके साथ चाय पीऊँ या इसके साथ चाय पीऊँ। तो आप क्या कर रहे हो, आप वेबर कर रहे हो, आप वैसिलेट कर रहे हो, आप कंफ्यूज हो। तो ये बहुत प्यारा वर्ड है, जब भी वैसिलेट वर्ड आ जाए तो आप ध्यान रखिएगा कि इंसान को समझ में नहीं आ रहा कि ये डिसीजन ले कि ये वाला दे, ये वाला लें कि ये वाला लें, ठीक है। वो एग्जाम्पल बड़ा इंपॉर्टेंट था इसलिए मुझे टाइम लग गया। <laughs> तो अच्छा वर्ड है वेबर, मतलब होता है कंफ्यूज होना होता है, बहुत प्यारा वर्ड है।
इम्पैकेबल मतलब होता है परफेक्ट होता है, मतलब जैसे कैसे बताएंगे कि जैसे ऐश्वर्या राय, तो ऐश्वर्या राय दोस्तों वाकई बहुत ब्यूटीफुल है, उसकी आंखें बिल्कुल हल्की हल्की नीली और बहुत फेमस है, मिस वर्ल्ड रह चुकी है, तो इम्पैकेबल ब्यूटी बोलेंगे, बिल्कुल कोई दाग धब्बे नहीं चेहरे, बिल्कुल शानदार, बिल्कुल मजे आ जाए देखकर। जाह्नवी कपूर इम्पैकेबल ब्यूटी, अपनी Sara Ali Khan impeccable beauty, Pooja Banerjee T V industry की शानदार लड़की इम्पैकेबल ब्यूटी, है ना, गौरव तिलथिया इम्पैकेबल ब्यूटी, और भी जितने जल्दी बढ़िया बढ़िया लोग, Hrithik Roshan impeccable body, impeccable beauty, मतलब फॉल्टलेस, जिसमें कोई फॉल्ट ही नहीं है, इतने बढ़िया लोग हैं। टाइगर श्रॉफ इम्पैकेबल बॉडी, क्या खतरनाक बॉडी है। वरुण धवन इम्पैकेबल बॉडी, बिल्कुल फॉल्टलेस, बिल्कुल परफेक्ट, मतलब जो मतलब इम्पैकेबल मतलब परफेक्ट, जिसमें कोई कमी नहीं है, इतनी भयंकर। आपने कोई कपड़े पहने आप बोलोगे इम्पैकेबल ड्रेस, मतलब बिल्कुल कोई कमी नहीं है, वर्ल्ड क्लास ड्रेस पहनी है। अब देखो इम्पेडिमेंट मतलब होता है ऑब्स्ट्रक्शन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है, काफ़ी। तो इम्पेडी के अंदर मैंने दी निकाली, इम्पेदी इम्पेदी ऐसा बोला, तो मैंने ट्रिक बनाई थी कि भैया मान लो मान लो मैं घर में बैठा हूँ, घर में कुछ काम कर रहा हूँ, तो मेरी दी आ गई, दी ने मुझे, मेरी बड़ी दी है, दी की मैं मतलब रिस्पेक्ट करता हूँ, तो दी ने मुझको रोक दिया कि नहीं तू ऐसा नहीं कर सकता इस तरीके से, तो मेरी दी ने ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट कर दिया, रोक दिया मुझे। इस तरीके से मैंने भाई ट्रिक बनाई थी, लेकिन अच्छा वर्ड है ये। आप होते हो ना, आपके बड़े भाई या आपके बड़े जो आपसे हैं, आप कुछ करने का सोच रहे हो तो आपके बड़े लोग आपसे मना कर देते हैं, आपके जो सीनियर लोग हैं, आपके मम्मी पापा भाई बहन ऊपर जो भी हैं, तो वो कहीं ना कहीं ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट कर देते हैं कुछ चीज़ों में, क्योंकि आपको वो छोटा समझते हैं इस चक्कर में कि इनको दिमाग नहीं है, ज़रा ज़रा से मोरा मोरी ये, इसलिए। तो इम्पेडिमेंट मतलब ऑब्स्ट्रक्शन, अच्छा वर्ड है, ध्यान रखिएगा। चाहो तो इसको लिख लो दोस्तों, है ना, लिखा करो जो चीज़ समझ में नहीं आ रही, या फिर वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बार बार देखना पड़ेगा तब आपको याद रहेगा। रिपीटेशन भी मांगता ही है, एक बार पढ़ने से घंटा कुछ नहीं होता, एक बार में आपको अभी अच्छा लग रहा होगा, बाद में सब भूल जाओगे, इसलिए या तो लिखा करो कुछ कुछ चीज़ें, या चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा, और लाइक करके अपना प्यार भी दिखा दें। आगे बढ़ते हैं। एडवांस मतलब होता है प्रोग्रेस करना, स्पेशली सबको पता है ये तो। डिनाई मतलब होता है किसी चीज़ को मना करना, वही वाली बात है। आपने सो, सोचा कि मम्मी मैं मोबाइल लेना चाहता हूँ, ये वाला ले लूँगा, मम्मी ने मना कर दिया, पापा से पूछा पापा ने मना कर दिया, बड़े भाई से पूछा उसने मना कर दिया, तो डिनाई कर दी, सबने डिनाई कर दिया, सबने रिफ्यूज़ कर दिया। एब्यूज़ मतलब होना गाली देना होता है, स्कॉर्न करना, ये अच्छा वर्ड है। देखो एब्यूज़ मतलब तो गाली देना होता है, स्कॉर्न मतलब भी गाली देना होता है, निंदा करना होता है, बेइज्जती करना होता है, तो अच्छा वर्ड है ये, है ना, काफ़ी अच्छा वर्ड है। पुलिस वाले भयंकर खतरनाक खतरनाक गाली देकर भयंकर मारते हैं, क्योंकि चोर लोग भी बहुत हरकत करते हैं, पिटने वाले काम रहेंगे तो वो तो मारेंगे नहीं तो पूजा करेंगे क्या, तो स्कॉर्न करते हैं, गाली देते हैं और मारते हैं। डोसाइल मतलब होता है विनम्र, सब में से बिल्कुल जो बिल्कुल गौ बोलते हैं ना, अरे हमारी लड़की तो गौ गौ गौ, तो वही वाला कहानी है। हमारी लड़की बिल्कुल डोसाइल है सब में सब, जैसा बोलोगे चाय बना दो चाय बना दोगे, उनने बोला पूड़ी बना दो पूड़ी बना देंगे, उनने बोला एक काम करो आलू की सब्जी बना दो आलू की सब्जी बना देंगे, उनने कहा इधर बैठ जाओ, उनने कहा इधर बैठ जाओ, बिल्कुल जो बिल्कुल आपसे दब के रहता है, आपकी हर बात मानता है, उसको बोलते हैं सबमिसिव, मतलब जो प्रोटेस्ट नहीं करता है। कुछ लोग आपने ज़िंदगी में देखा होगा आपकी क्लास में बहुत ढीले ढीले से बेचारे सहमे सहमे रहते हैं, उनको जो बोल दो मान लेते हैं, बिल्कुल सबमिसिव है ना, तो ज़्यादा बात नहीं करते, हाँ भैया ठीक है जो आप बोल रहे हो वो पत्थर की लकीर, ऐसा रहते हैं वो लोग। कंसिडरेट मतलब होता है थॉटफुल, आप चीज़ को कंसिडर कर रहे हो। आप दुकान पर गए, आप सोच रहे हो भाई ये आईफोन लूँ, अभी सेल चल रही है बिग बिलियन डेज की, क्या शाओमी का फ़ोन लूँ, क्या अभी मार्केट में मोटोरोला का भी चल रहा खतरनाक फ़ोन, तो भैया आप कंसिडरेट कर रहे हो, थॉटफुल स्टेट में हो, ये लूँ क्या ये लूँ क्या ये लूँ, है ना, तो बहुत अच्छा वर्ड है ये। दोस्तों स्वेटिंग हो गई मुझे, गेट बंद करके पढ़ा रहा हूँ ना।
कोई दिक्कत नहीं मुझे, लेकिन बहुत सही लग रहा है। I hope आपको भी पसंद आ रहा होगा। अगर आप सीख रहे हो ना तो मेरा दिल वैसे ही गार्डन गार्डन हो गया। नर्चर मतलब होता है इनकरेज करना होता है, किसी को बढ़ावा देना। जैसे मम्मी पापा नर्चर करते हैं, आपको अच्छे से खिलाते पिलाते हैं और आपको छोटी आपने छोटा सा कुछ काम अच्छा किया, आपने साइकिल चलाना सीख गए तो बोलेंगे शाबाश बेटा, है ना, सब इनकरेज कर रहा है, आज तुमने साइकिल चला ली, कल तुम गाड़ी भी चलाना सीख जाओगे, बहुत अच्छा कर रहे हो तुम, है ना, बहुत अच्छी पढ़ाई कर रहे हो। तो आपको इनकरेजमेंट जो मिलता है उसको बोलते हैं नर्चर करना होता है। पर्ज, ये तो दोस्तों बहुत करोड़ों का क्वेश्चन है, ये मैं कई बार भूल चुका हूँ, तीन तीन स्टार बनाया मैंने, क्योंकि भाई देखो मैं भी कोई भगवान नहीं हूँ, चिट्टी चिट्टी रोबोट अपन है नहीं है। पिक्चरों में ऐसा होता है कि भैया ये टेराबाइट की मेमोरी याद कर ली, इधर एक वर्ड याद नहीं होता। रियलिटी ये पर्टि मतलब रिवीजन चाहिए गंदा वाला। अब पर्ज मतलब होता है, इसकी ट्रिक भी मैंने बनाई, मैं तब भी भूल गया। पर्ज मतलब होता है इवैक्यूएट करना, किसी चीज़ से बाहर निकलना। मान लो आपको पाकिस्तान में किसी जेल बंद कर दिया, आप वहाँ छूट के भग के निकल के आ गए, इवैक्यूएट हो गए। मान लो कहीं आप बिल्डिंग में थे, बिल्डिंग में आग लग गई और पुलिस वाले आए और वो लोग आए, आर्मी वाले, उनने आपको निकाल लिया, बचा लिया। क्रिश मूवी देखी दोस्तों, क्रिश मूवी में ऋतिक रोशन जब टेंट में आग लग जाती है वो उस मेले में, तो ऋतिक रोशन वो कपड़े पहन कर जाता है शानदार, और ऋतिक रोशन बच्चों को बाहर लेके आता है ना, तो उसको बोलते हैं इवैक्यूएट करना, किसी को बिल्कुल बिल्कुल अपने पूरे मतलब अच्छे से बचा कर लेके आना, इवैक्यूएट करना, है ना, ये होता है। मतलब कोई जैसे फंस जाता, कहीं आग लग जाती है, लोग बाहर निकाल देते पुलिस वाले या जो आते हैं वो अपने फायर एक्सटिंग्विशर फायर एक्सटिंग्विशर वाले, तो इवैक्यूएट मतलब बहुत अच्छा वर्ड है। अब देखो शीत मतलब होता है दोस्तों, एक बोलते हैं ना एक मयान में दो तलवार नहीं रह सकती, तो उसी को बोलते हैं शीत। जो तलवार तो भैया ये शानदार बनी है, तलवार को रखने का जो कवर होता है उसको बोलते हैं शीत। काफ़ी अच्छा वर्ड है, ध्यान रखना। कोट, कोट बोलते हैं ना, कोटिंग कर दी किसी चीज़ की तो कोट। पायस मतलब होता पवित्र, रिलीजियस, मतलब अगर आप रोज़ पूजा पाठ कर रहे हो, रोज़ भैया शंकर जी के ऊपर अपने जल चढ़ा रहे हो, देवी जी के प्रणाम कर रहे हो झुक के, हनुमान जी के सामने झुक के प्रणाम कर रहे हो, तो आप बहुत पायस हो, बहुत पवित्र हो, घंटे बजाते हो, जल चढ़ाते हो, तो आप रिलीजियस हो, है ना, और भगवान को मानते हो तो रिलीजियस हो। और एबेंडन मतलब होता है किसी चीज़ का त्याग देना, फॉरसेक करना। जैसे मैं मतलब आजकल मैं भी ऐसे पायस हो चुका हूँ, थोड़ा सा और ज़्यादा हो गया हूँ, तो मैंने बहुत सारी चीज़ को अबेंडन कर दिया, बहुत सारी चीज़ को मैंने त्याग दिया है कि भाई मैं अनवांटेड टाइम पे नहीं जागूंगा, टाइम पे खाऊंगा, टाइम पे अच्छे से रहूँगा, टाइम पे योगा करूँगा, एक्सरसाइज करूँगा। तो मतलब जो फालतू चीज़ थी मैंने हर कुछ हर कुछ खाना कुछ भी, तो इस तरीके से मैंने उसको अबेंडन कर दिया, फोर्सेक कर दिया। काफ़ी अच्छा वर्ड है। कैंसिल मतलब पूरे हिंदुस्तान को पता है कि भैया कैंसिल करना मतलब अबॉलिश करना। तो बस दोस्तों मैंने पूरी ताकत लगा दी विराट कोहली की तरह, बीस मिनट भी हो चुके हैं। I hope आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक करके अपना प्यार जरूर दिखाएं दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि रिपीट आप कर सकें और आपकी ग्रोथ धीरे धीरे हो। ये पार्ट मैंने बना दिया है, एक और previous year part description link मिलेगी, वो पार्ट भी देख लेना, और प्लेलिस्ट जरूर चेक करना दोस्तों, काफ़ी कंटेंट मिलेगा, I promise you. चेहरे पर आपकी स्माइल होगी और पूरी वन ट्वेंटी परसेंट लगा के, बिल्कुल ताकत लगा के मैंने अच्छा पढ़ाया, आपको पसंद आएगा। तो thank you so much guys, until we meet again, Gaurav Tilthia signing off, love you all, bye.